आदिक पांडिया ने इस आईरिश बल्लेबाज को गिफ्ट किया बैट कहा IPL में देखना चाहता हूँ बारत और आईरलेंड के बीच डबलिन में खेला गया पहला T20 रोमांचक मोड पर खत्म हुआ बारत इस मैच में टीम इंडिया ने आईरलेंड को साथ विकेट से हरा दिया बारत की वज़ा से यह मैच 12-12 ओवर का हुआ पहले बल्लेबाजी करते हुए आईरलेंड ने चार विकेट पर 108 रन का स्कोल बनाया इसमें सबसे ज़्यादा योगदान हैरी टेक्टर का रहा उन्होंने 33 गेंदों पर 6 चोके और 3 चके की मदद से 64 रन की तूफानी पारी खेली बारत ये कप्तान हार्दिक पांडिया ने इस पारी के लिए हैरी टेक्टर की तारिफ भी की है अलाकि दीपक हुडा और हार्दिक पांडिया की सांदार बल्लेबाजी की बदॉलट टीम इंडिया यह मैच 9.2 ओवर में जीतने में कामियाब रही रविवार को डबलिन के मलाहाइट क्रिकेट क्लब ग्राउंड में जीत दर्जी करने के बाद हार्दिक ने कहा हैरी टेक्टर ने कुछ सांदार शॉट खेले और जाहे रहे की बहर सिर्फ 22 साल के हैं मैंने उन्हें एक बल्ला भी गिफ्ट किया ताकि बहर कुछ और छक्के लगा सकें और IPL कॉंट्रक्ट भी हासिल करें मैं उन्हें शुपकामनाय देता हूँ उन्हें बस अच्छी ट्रेनिंग और सही मार्गदर्शन की जरूरत है आर्दिक ने कहा सिर्फ क्रिकेट नहीं हैरी को अपना उद्देश समझने की जरूरत है उन्हें यह देखना होगा कि अगर वह अच्छी बल्लेबाजी नहीं करते हैं तो क्या गवा सकते हैं जिस दिन वह इन बातों को समझ जाएंगे वह जरूरत होंगे सिर्फ आई पेल ही नहीं हैरी फिर दुनिया भर की लीगों के लिए अपनी दावेदारी पेश करेंगे तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट करके जरूरत बताईए